हेलो एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको लाल कृष्ण आडवाणी के जीवनी के बारे में बताते हैं। लाल कृष्ण आडवाणी एक कद्दावर राजनेता माने जाते हैं। भारतीय जनता पार्टी के इस वरिष्ठ नेता का योगदान प्रशंसा के पात्र है। अपने उज्जवल राजनैतिक जीवन के दौरान वह कई बार भाजपा के अध्यक्ष चुने गए हैं। वैसे तो बीजेपी पार्टी को खड़ा करने और राष्ट्रीय स्तर पर लाने में कई अनुभवी राजनेताओं का योगदान रहा, लेकिन उनमें से प्रथम पंक्ति के चुनिंदा पॉलिटिशियन की सूची बनेगी तो एल के आडवाणी का नाम पहले लिया जाएगा। अटल बिहारी वाजपेयी नेतृत्व वाली बीजेपी सरकार के कार्यकाल में आडवाणी जी को देश के सातवें उपप्रधानमंत्री बनने का सम्मान प्राप्त है। लाल कृष्ण आडवाणी उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2004 के समय में minister of home affairs India के पद पर भी रह चुके हैं तथा दसवीं और चौदहवीं लोकसभा के दौरान ओपोजिशन दल प्रमुख भी रहे हैं। वर्ष 2009 के आम चुनाव में के दौरान Advani GNDA national democratic alliance के लिए प्रधानमंत्री प्रत्याशी कैंडिडेट भी रह चुके हैं। लाल कृष्ण आडवाणी लाल कृष्ण आडवाणी को भारत का द्वितीय श्रेष्ठ सम्मान पद्म विभूषण मिल चुका है। आइए भारतीय जनता पार्टी के आधार स्तंभ स्वरूप नेता लाल कृष्ण आडवाणी की जीवनी विस्तार से जान लेते हैं। अब आइए इनके प्रारंभिक जीवन एवं शिक्षा के बारे में जानते हैं। लाल कृष्ण आडवाणी का जन्म 8 नवंबर 1927 के दिन हुआ था। उनका जन्म स्थान कराची, पाकिस्तान बताया जाता है। यह क्षेत्र तब बंटवारे से पहले भारत का हिस्सा था। लाल कृष्ण आडवाणी एक सिंधी हिंदू परिवार से ताल्लुक रखते हैं। उनके पिता का नाम किशनचंद डी आडवाणी और माता का नाम ज्ञानी आडवाणी है। विभाजन के बाद उनका परिवार भारत में आ बसा। लाल कृष्ण आडवाणी की प्राथमिक शिक्षा Saint Patrick high school, Karachi में संपन्न हुई। उसके बाद उनकी आगे की शिक्षा हैदराबाद, सिंध के डी जी कॉलेज से हुई। पार्टीशन के बाद भारत आ जाने पर उन्होंने अपनी वकालत की पढ़ाई Bombay university government law college से की। लाल कृष्ण आडवाणी स्वामी विवेकानंद के विचारों से अत्यंत प्रभावित रहे हैं। आडवाणी जी को पूर्व समय में हिंदी भाषा बोलने में बड़ी दिक्कत होती थी। उन्हें सिंधी और अंग्रेजी बोलने में ही अधिक सहजता महसूस होती थी।
अब आइए लाल कृष्ण आडवाणी का राजनैतिक सफर के बारे में जानते हैं। भारतीय जन संघ में योगदान। वर्ष 1942 में लाल कृष्ण आडवाणी आरएसएस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत एक स्वयंसेवी के तौर पर की। इस संगठन में अपनी सेवाएं देते हुए आडवाणी जी ने कई नवीनतम आरएसएस शाखाओं का निर्माण किया। इंडिया पाकिस्तान के पार्टीशन होने के पहले वह कराची स्थित राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में प्रवृत्त रहे। बंटवारे के बाद उन्हें भारत आने पर मत्स्य अलवाड़ा, राजस्थान भेजा गया, जहां पर उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ बावन तक अभूतपूर्व सेवाएं दी। इसके बाद आडवाणी जी ने राजस्थान में ही रहकर झालावाड़, भरतपुर, कोटा और बूंदी जिले में काम किया। वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन भारतीय जनसंघ की स्थापना हुई। लाल कृष्ण आडवाणी आरएसएस से जुड़े होने के कारण जनसंघ से भी जुड़ गए। अपनी कुशल राजनीतिक सूझबूझ के चलते उन्होंने कुछ ही समय में जनसंघ का जनरल सेक्रेटरी पद मिला। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में उन्हें दिल्ली जनसंघ का अध्यक्ष बना दिया गया। आडवाणी जी ने अपना राजनीतिक सफर आगे बढ़ाते हुए वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में महानगरीय परिषद इलेक्शन लड़ा और उसे जीतकर काउंसिल नेता का पद अर्जित किया। राज्यसभा का सफर। वर्ष 1970 में पहली बार लाल कृष्ण आडवाणी राज्यसभा के सदस्य बने। इस मंजिल को हासिल करने के लिए उन्हें करीब 19 वर्ष का समय लग गया। आडवाणी जी अपनी राजनीति और नैतिक मूल्यों का खूब आदर करते थे। लाल कृष्ण आडवाणी वर्ष 1973 में कानपुर कमेटी के अध्यक्ष बने। वर्ष 1975 में कांग्रेस राज्य के दौरान आपातकालीन स्थिति के कारण कई बड़े विरोध पक्ष भारतीय जनसंघ के साथ जुड़े। इसके बाद भारतीय जनता पार्टी का निर्माण हुआ। दिन पर दिन आडवाणी जी का राजनीतिक अनुभव और कद बढ़ रहा था। आने वाले समय में वर्ष 1976 से 1982 तक वह गुजरात राज्यसभा के सदस्य रहे। अटल बिहारी वाजपेयी के साथ मिलकर आडवाणी ने वर्ष 1977 के लोकसभा चुनाव जनरल इलेक्शन लड़े।
जनता पार्टी से भाजपा बीजेपी का सफर। इंदिरा गांधी सरकार ने जब आपातकालीन शासन लागू किया तब पूरे राजनेता समाज में विरोध की लहर सी दौड़ गई। कांग्रेस सरकार का यह कदम ही उनके चुनाव हारने का प्रमुख कारण बन गया। अब सत्ता जनता पार्टी के हाथ में थी। नई सरकार में मोरारजी देसाई भारत के प्रधानमंत्री बने। अटल बिहारी वाजपेयी को विदेश मंत्री का पदभार सौंपा गया। तब लाल कृष्ण आडवाणी सूचना एवं प्रसारण मंत्री बनाए गए। कुछ समय बीतने के बाद इस पार्टी के दिग्गज नेताओं ने पार्टी को छोड़ना शुरू किया। आने वाले समय में एक नई पार्टी बनी जिसे भारतीय जनता पार्टी नाम दिया गया। भाजपा दल में भी लाल कृष्ण आडवाणी को विशेष और महत्वपूर्ण स्थान मिला। भाजपा पार्टी द्वारा वर्ष उन्नीस सौ बयासी में आडवाणी जी उच्च सदन राज्यसभा के लिए नॉमिनेट किए गए। अब आइए अयोध्या राम मंदिर विवाद पर बात करते हैं। एक लंबे समय से भाजपा का चुनावी मुद्दा राम मंदिर निर्माण रहा है। वर्ष 1980 में विश्व हिंदू परिषद यानी वीएचपी द्वारा राम मंदिर निर्माण मुहिम शुरू की गई। भारत के कई हिंदू संगठन इस बात में विश्वास रखते हैं कि अयोध्या भगवान श्री राम की जन्मभूमि है। पूर्व समय में जहां राम मंदिर बना हुआ था उसे तुड़वा कर बाबर नाम के शासक ने जबरन बाबरी मस्जिद का निर्माण किया। इतिहास की इस अप्रिय घटना का सुधार करने के लिए अनेक हिंदू संगठन और बीजेपी दल वचनबद्ध हुए हैं। लाल कृष्ण आडवाणी के नेतृत्व में बीजेपी ने राम मंदिर निर्माण मुद्दे को हमेशा प्राथमिकता दी है। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में भाजपा एक मजबूत पार्टी बनी और अटल बिहारी वाजपेयी पहली बार प्रधानमंत्री बने। दुर्भाग्यवश यह सरकार केवल तेरह दिन में गिर गई। आने वाले समय में आई के गुजराल और एच डी देवगौड़ा की सरकार बनी, लेकिन करीब दो वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंतराल में ध्वस्त हो गई। फिर एक बार वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में गृह मंत्री का पद। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में एनडीए की सरकार बनी जिसमें बीजेपी अग्रसर थी। उसके बाद जयललिता ने एन डी ए से अपना समर्थन वापस ले लिया और एनडीए की सरकार का पतन हुआ। अगले इलेक्शन तक अटल बिहारी वाजपेयी ने सरकार को संभाला। उनके कार्यकाल यानी वर्ष 2004 के समय तक लाल कृष्ण आडवाणी गृह मंत्री मतलब होम मिनिस्टर के पद पर बने रहे और आडवाणी जी को भारत का उप प्रधानमंत्री पद भी सौंपा गया।
अब आइए लाल कृष्ण आडवाणी के पर्सनल लाइफ के बारे में जानते हैं। लाल कृष्ण आडवाणी का विवाह वर्ष 1965 में कमला देवी से हुआ था। इस दंपत्ति की दो संतान है। उनके पुत्र का नाम जयंत आडवाणी है, वो एक बिजनेसमैन है। आडवाणी जी को एक पुत्री भी है और उनका नाम प्रतिभा आडवाणी है। प्रतिभा एक टीवी सीरियल निर्माता के तौर पर सक्रिय है। इसके साथ साथ वह अपने पिता के राजनैतिक क्रियाकलापों में भी सहायिका के तौर पर महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं। दुर्भाग्यवश अप्रैल 2016 में लाल कृष्ण आडवाणी जी की पत्नी का निधन हो गया। तेज हृदयघात उनकी मृत्यु का कारण बना।